नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel GK help with JRB पर। दोस्तों वीडियो स्टार्ट करें इससे पहले आपसे निवेदन रहेगा कि अभी तक आपने अगर YouTube channel GK help with JRB को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर करें और पास में जो बेल आइकन है उसे भी प्रेस कर दें ताकि टाइम टू टाइम आपको वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। दोस्तों आज का video pre BSTC exam 2019 की तैयारी कर रहे सभी अभ्यर्थियों के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है। दोस्तों हम राजस्थान सामान्य ज्ञान के 1000 क्वेश्चनों की जो सीरीज में वीडियो अपलोड कर रहे हैं, उन्हीं वीडियो में ये तीसरा वीडियो है। इससे पहले दो वीडियो अपलोड किए जा चुके हैं। इनका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से देख लेना अगर अभी तक आपने नहीं देखा है। वीडियो स्टार्ट करें इससे पहले अगर वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक भी ज़रूर कीजिएगा और अपने मित्रों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कीजिएगा। तो स्टार्ट करते हैं। आज का फर्स्ट question है, रसिक प्रिया नामक ग्रंथ किस शासक द्वारा लिखा गया? तो दोस्तों रसिक प्रिया नामक ग्रंथ है वो महाराणा कुंभा द्वारा लिखा गया था। चलते हैं नेक्स्ट question पर। अजमेर की मेयो कॉलेज की स्थापना कब हुई थी? तो दोस्तों अजमेर की मेयो कॉलेज की स्थापना हुई थी सन 1875 ईस्वी में। दोस्तों मेयो कॉलेज को बनाने का श्रेय जाता है लॉर्ड मेयो को, और ये संगमरमर से निर्मित भारतीय अरबी वास्तुकला का सबसे अच्छा उदाहरण है। और इसका जो उद्घाटन हुआ था दोस्तों 7 नवंबर, स्थापना अलग बात है दोस्तों, उद्घाटन हुआ था 7 नवंबर अठारह सौ पिचासी ईस्वी में लॉर्ड डफरिन ने किया था। और इसका जो मेन भवन है उसका वास्तुकार है मेजरमेंट। ओके, तो इतने जो फैक्ट है आपको इस क्वेश्चन से याद रखने हैं। चलते हैं नेक्स्ट question पर। कवि बांकीदास किस राजा के दरबारी कवि थे? तो दोस्तों कवि बांकीदास है ये जोधपुर के महाराजा मानसिंह के दरबारी कवि थे। अगला question है, राज्य में पवन ऊर्जा उत्पादन की दृष्टि से महत्वपूर्ण जिला कौन सा है? तो दोस्तों पवन ऊर्जा की उत्पादन की दृष्टि से जो महत्वपूर्ण जिला है वो है जैसलमेर। नेक्स्ट question है, किस किले में प्रसिद्ध गणेश मंदिर स्थित है? तो दोस्तों प्रसिद्ध गणेश मंदिर है वो है त्रिनेत्र गणेश मंदिर।
इसे भारत का प्रथम गणेश मंदिर भी कहते हैं, जो कि रणथंभौर के किले में स्थित है। रणथंभौर का किला सवाई माधोपुर में स्थित है। दोस्तों यहाँ पर जो श्री गणेश जी का मेला भरता है वो भरता है बीएससी से, आप याद रखना, भाद्रपद शुक्ल चतुर्थी को। बी से भाद्रपद, एस से शुक्ल और सी से चतुर्थी, यानी कि श्री गणेश जी का जो मेला सवाई माधोपुर के रणथंभौर किले में भरता है वो भाद्रपद शुक्ल चतुर्थी को भरता है। अगला क्वेश्चन है, रूपायन संस्थान बोरुंदा की स्थापना कब की गई? तो दोस्तों रूपायन संस्थान बोरुंदा की स्थापना की गई थी 1960 ईस्वी में। और मैं बता देता हूं दोस्तों, रूपायन संस्थान बोरुंदा ये जोधपुर जिले में स्थित है। दोस्तों ये सभी के सभी क्वेश्चन RPSC और अधीनस्थ बोर्ड द्वारा पूछे गए हैं। और आपको यह वीडियो अगर अच्छा लगता है तो लाइक जरूर कीजिएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। राज्य का सबसे प्राचीन एवं सबसे संगठित उद्योग कौन सा है? तो दोस्तों इसका उत्तर है सूती वस्त्र उद्योग। आपको मालूम है दोस्तों वस्त्र नगरी किसे कहते हैं राजस्थान की? भीलवाड़ा को। अगला प्रश्न है, प्रसिद्ध संगीतज्ञ रमाबाई किसकी पुत्री थी? तो दोस्तों रमाबाई है ये महाराणा कुंभा की पुत्री थी। अगला प्रश्न है, राजस्थान में मुस्लिम साम्राज्य के प्रसार का सर्वाधिक श्रेय किस सुल्तान को जाता है? तो दोस्तों मुस्लिम साम्राज्य के प्रसार का जो सर्वाधिक श्रेय जाता है वो अलाउद्दीन खिलजी को जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरिदेव जोशी किस जिले के थे? राजस्थान के मुख्यमंत्री रहे थे हरिदेव जोशी, ये बांसवाड़ा जिले के थे। दोस्तों इनसे रिलेटिव एक फैक्ट है, ये BSTC exam में भी पूछा गया है कि हरिदेव जोशी ने तीन बार शपथ ली थी। कितनी बार शपथ ली थी? तीन बार, लेकिन एक भी बार इन्होंने अपना कार्यकाल पूरा नहीं किया था। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। शार्दुल खेल विद्यालय कहाँ स्थित है? तो दोस्तों शार्दुल खेल विद्यालय यह बीकानेर जिले में स्थित है। अगला क्वेश्चन है, अबेड़ा महल जो कि कोटा में स्थित है किस नदी के किनारे स्थित है? तो ये चंबल नदी के किनारे स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अपने आप को महादेव का वंशज मानने वाली जनजाति कौन सी है? तो वो भील जनजाति है जो कि अपने आप को महादेव का वंशज मानती है।
अगला प्रश्न है, किस शहर को राजस्थान का शिमला कहा जाता है? राजस्थान का शिमला कहा जाता है माउंट आबू। माउंट आबू सिरोही में स्थित है। अगला प्रश्न है, सर्वाधिक बायोगैस संयंत्र किस जिले में स्थित है? सर्वाधिक बायोगैस संयंत्र उदयपुर जिले में स्थित है। Important question है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मेवाड़ के महाराणा अमर सिंह द्वितीय के समय में प्रथम श्रेणी के सामंतों की संख्या थी। तो अमर सिंह द्वितीय इसके समय सामंतों की संख्या थी सोलह। नेक्स्ट क्वेश्चन है, carbon aggregation centre, carbon aggregation centre स्थित है पाली में। कहां पर स्थित है? पाली में। अगला क्वेश्चन है, आहोर जो कि जालोर में स्थित है किसके लिए प्रसिद्ध है? आहोर जो स्थान है दोस्तों वो ऐसे आहोर और ऐसे अनार, अनार के लिए प्रसिद्ध है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान की कुल ऊर्जा उत्पादन में किस ऊर्जा का योगदान सर्वाधिक है? किस ऊर्जा का योगदान सर्वाधिक है? तो इसका उत्तर हो जाएगा तापीय ऊर्जा। तापीय ऊर्जा का राजस्थान की कुल ऊर्जा उत्पादन में सर्वाधिक योगदान है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान क्रीड़ा परिषद का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो दोस्तों राजस्थान क्रीड़ा परिषद का मुख्यालय स्थित है जयपुर में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाड़ौती क्षेत्र में किस स्थान पर तेल व प्राकृतिक गैस होने के संकेत मिले हैं? तो दोस्तों हाड़ौती का एक क्षेत्र है दिगोद जो कि कोटा जिले में है। यहाँ पर तेल एवं प्राकृतिक गैस होने के संकेत मिले हैं। याद रखना दोस्तों, आने वाले एग्जाम्स में ये क्वेश्चन पूछा जाएगा तो आपको याद रखना है कि हाड़ौती का क्षेत्र दिगोद है, यहाँ पर प्राकृतिक गैस और तेल के भंडार होने के संकेत मिले हैं। अगला क्वेश्चन है, प्रतापगढ़ जिला कब घोषित किया गया? तो दोस्तों प्रतापगढ़ जिला घोषित किया गया था 26 जनवरी 2008 को। और 26 जनवरी 2008 को जब प्रतापगढ़ जिला गठित किया गया उस समय जो मुख्यमंत्री थी वो थी वसुंधरा राजे। दोस्तों ये तैंतीसवां जिला था और राजस्थान का जो पुनर्निर्माण हुआ एक नवंबर 1956 को। उस समय राजस्थान में कुल कितने जिले थे, ऐसा क्वेश्चन पूछा जाता है तो आपको याद रखना है 26 जिले थे। और 26वां जिला बना था अजमेर।
यानी कि अजमेर का निर्माण हुआ था 1 नवंबर 1956। दोस्तों 1 नवंबर 1956 से पहले अजमेर सी श्रेणी का राज्य था, सी श्रेणी का राज्य था और इसका एकमात्र मुख्यमंत्री था श्री हरिभाऊ उपाध्याय। यह क्वेश्चन पूछा गया कि अजमेर का एकमात्र मुख्यमंत्री कौन था, तो श्री हरिभाऊ उपाध्याय। ये बीएसटीसी में पूछा गया क्वेश्चन है दोस्तों। अपन अब बात करते हैं जो 26 के बाद 27, 28, 29, 30, 31, 32 और 33। तैंतीसवां जिला तो हो गया 26 जनवरी 2008 प्रतापगढ़। सताईसवां जिला धौलपुर था दोस्तों और इसका गठन हुआ था 15 अप्रैल उन्नीस सौ बयासी को। आपको याद रखना है, डी से धौलपुर 15 अप्रैल उन्नीस सौ बयासी को। 28, 29 और 30 ये तीनों जिले आप एक साथ याद रख सकते हैं। ट्रिक बताता हूं दोस्तों, आर बी डी, आर से राजसमंद, बी से बारह, डी से दौसा। इन तीनों जिलों का गठन हुआ था 10 अप्रैल उन्नीस सौ इक्यानवे में। कब हुआ था? 10 अप्रैल उन्नीस सौ इक्यानवे को। और इकतीसवां जिला हनुमानगढ़ है जिसका गठन हुआ था 12 जुलाई उन्नीस सौ चौरानवे को, 12 जुलाई उन्नीस सौ चौरानवे को। और बत्तीसवां जिला है करौली जिसका गठन हुआ था 19 जुलाई उन्नीस सौ सतानवे को। तो दोस्तों अक्सर इनसे रिलेटिव क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि सताईसवां जिला धौलपुर का गठन कब हुआ था, तो अगर आपको इनकी डेट याद रहेगी तो आसानी से ऐसे क्वेश्चनों का जवाब दे सकते हैं। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। राजस्थान की सबसे छोटी सीमा किस राज्य के साथ है मिलती है? तो वो है पंजाब। दोस्तों यहाँ से भी अक्सर क्वेश्चन पूछ लिया जाता है जो मैं आपको याद करवा देता हूँ। यह राजस्थान का नक्शा है। पंजाब के साथ राज, राजस्थान की सीमा लगती है 89 किलोमीटर, जो कि सबसे कम है। और सबसे ज़्यादा अगर बात करें तो वो लगती है 1600 किलोमीटर। किसके साथ है? मध्य प्रदेश के साथ। और 1022 किलोमीटर गुजरात के साथ लगती है, ये भी याद रखना। और बारह सौ बासठ किलोमीटर हरियाणा के साथ लगती है और 877 किलोमीटर यूपी के साथ लगती है। यानी कि कुल पांच राज्यों के साथ है सीमा लगती है। पांच राज्य कौन कौन से? पंजाब, हरियाणा, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश और गुजरात। और एकमात्र देश जिसके साथ राजस्थान की अंतर्राष्ट्रीय सीमा लगती है वो है पाकिस्तान। कौन सा है? पाकिस्तान। और इसकी जो अंतर्राष्ट्रीय सीमा है इसको रेड क्लिफ कहते हैं। और रेड क्लिफ की टोटल लंबाई कितनी है? एक हज़ार सत्तर किलोमीटर। एक हज़ार सत्तर किलोमीटर। इस पर राजस्थान के चार जिले स्थित है, श्री गंगानगर, बीकानेर, जैसलमेर और बाड़मेर। सर्वाधिक सीमा जैसलमेर की लगती है चार सौ चौंसठ किलोमीटर और सबसे कम सीमा बीकानेर की लगती है एक सौ अड़सठ किलोमीटर। तो दोस्तों इतने फैक्ट इस क्वेश्चन से आपको याद रखने हैं। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन है, होटल लेक प्लेस किस झील पर स्थित है? तो पिछोला झील पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टायर ट्यूब बनाने का कारखाना स्थित है। तो टायर ट्यूब बनाने का कारखाना कांकरोली राजसमंद में स्थित है। दोस्तों ये क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम्स में पूछा गया है और बार बार रिपीट होता रहता है, तो आपको ध्यान रखना है कि टायर ट्यूब बनाने का कारखाना कांकरोली राजसमंद में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत माता का पुत्र उसकी मुक्ति के लिए बलिदान हो गया, ऐसा किसने कहा था? तो दोस्तों ऐसा कहा था केसरी सिंह बारहठ ने। किसने कहा था? केसरी सिंह बारहठ ने। अगला क्वेश्चन है, किस नदी को राजस्थान की कामधेनु कहा जाता है? तो राजस्थान की कामधेनु कहा जाता है चंबल नदी को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस इतिहासकार ने कालीबंगा को सिंधु घाटी साम्राज्य की तीसरी राजधानी मानी है? कालीबंगा जो कि राजस्थान के हनुमानगढ़ जिले में है और ये घग्गर नदी के किनारे विकसित हुई सभ्यता है। इसी घग्गर नदी को दोस्तों वर्तमान में जो घग्गर नदी है जिसे प्राचीन समय में सरस्वती या दर्शवती नदी कहा जाता था, इस कालीबंगा को सिंधु घाटी साम्राज्य की तीसरी राजधानी दशरथ शर्मा ने कहा है। किसने कहा है? दशरथ शर्मा ने। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, RPSC एग्जाम में ये रिपीट होता रहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान के किस जिले से अधिकतम जिलों की सीमाएं स्पर्श करती है? तो दोस्तों पाली वो जिला है जिसके साथ राजस्थान के अधिकतम जिलों की सीमाएं लगती है। दोस्तों आपसे क्वेश्चन है कि पाली के साथ राजस्थान के कितने जिलों की सीमाएं स्पर्श करती है? तो दोस्तों इस क्वेश्चन का जवाब आपको देना है इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में, जवाब जरूर देना है दोस्तों। आपको याद नहीं है तो भी आप कहीं से भी देखिए, इसका जवाब आपको जरूर देना है। अगला क्वेश्चन है, लाठी सीरीज क्षेत्र किस जिले में स्थित है? तो जैसलमेर में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सलादीपुरा प्रसिद्ध है। तो दोस्तों सलादीपुरा पाइराइट के लिए प्रसिद्ध है। किसके लिए? पाइराइट के लिए।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, कपिल मुनि ने कहाँ तपस्या की? तो कपिल मुनि ने तपस्या की थी कोलायत में। एक क्वेश्चन छूट गया दोस्तों, मुगल बादशाह जहांगीर के समय विश्वस्त राजपूत नरेश थे। तो राजपूत नरेश थे राय सिंह, बीकानेर के राजा राय सिंह जहांगीर के समय विश्वस्त राजपूत नरेश थे। अगला क्वेश्चन है, तीर्थ यात्रा से लौटने पर किया जाने वाला उत्सव कहलाता है। तो दोस्तों तीर्थ यात्रा पर लौटने से पहले किया जाने वाला उत्सव वो कहलाता है गंगोच। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान की कौन सी झील क्यारी पद्धति से नमक का उत्पादन करती है? तो वो है सांभर झील। सांभर झील दोस्तों जयपुर जिले में स्थित है। अगला क्वेश्चन है, बरखान के बीच का भाग कहलाता है। तो दोस्तों बरखान के बीच का भाग कहलाता है गारो। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। कमली ताल किसके लिए प्रसिद्ध है? कमली ताल प्रसिद्ध है दोस्तों प्राकृतिक गैस के लिए। किसके लिए? प्राकृतिक गैस के लिए। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान में मानसून के प्रत्यावर्तन का समय है। तो दोस्तों अक्टूबर मध्य नवंबर। मानसून के प्रत्यावर्तन का समय अक्टूबर मध्य नवंबर। अगला क्वेश्चन है, राज्य का पहला सुपर थर्मल पावर प्लांट है। तो दोस्तों राज्य का पहला सुपर थर्मल पावर प्लांट है Suratgarh super thermal power plant है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, थूर हुंडेर क्षेत्र में कौन सा खनिज मिलता है? थूर हुंडेर जो क्षेत्र है दोस्तों, यहाँ से लोहा अयस्क खनिज मिलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक नवंबर 1956 को राजस्थान निर्माण के समय राजस्थान में कितने जिले थे? तो 26 जिले थे। दोस्तों मैंने पूर्व के क्वेश्चन में ये डिस्कस किया था, छब्बीसवां जिला कौन था? अजमेर था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रथम महिला नागरिक सहकारी बैंक, प्रथम महिला नागरिक सहकारी बैंक की स्थापना कहाँ की गई? तो इसका उत्तर है जयपुर में। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। बिलास परियोजना स्थित है कोटा में। अगला क्वेश्चन है, कनिंघम ने सालापुर की किस नगर के रूप में पहचान की? तो दोस्तों इसका उत्तर है अलवर के रूप में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मालवा और गुजरात के मध्य चंपानेर का समझौता किस राज्य के विरुद्ध हुआ था? तो दोस्तों इसका उत्तर है मेवाड़ राज्य के विरुद्ध। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मावजी के लिखे ग्रंथ कहलाते हैं। तो दोस्तों मावजी के लिखे ग्रंथ या वाणियां चोपड़े कहलाती है। दोस्तों आपको को बता देता हूं कि मावजी का जन्म साबला ग्राम डूंगरपुर में एक ब्राह्मण परिवार में हुआ था।
अगला और अंतिम क्वेश्चन है, नटनी का चबूतरा किस झील में स्थित है? तो दोस्तों नटनी का चबूतरा स्थित है पिछोला झील में। तो दोस्तों ये थे आज के इंपॉर्टेंट ए पचास क्वेश्चन। हम जो एक हज़ार इंपॉर्टेंट क्वेश्चनों की सीरीज अपलोड कर रहे हैं, इसी का ये तीसरा वीडियो था। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो में पूछे गए क्वेश्चन अच्छे लगे हैं तो लाइक जरूर कीजिएगा और अपने मित्रों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।